जय हिंद, नमस्कार दोस्तों, आप सभी का एक बार फिर स्वागत है। दोस्तों, one rank one pension three के बाद आठवें वेतन आयोग में एक बार फिर से बढ़ेगी भूतपूर्व सैनिकों, फैमिली pensioners और डिसेबिलिटी pensioners की पेंशन। सिपाही से लेके ऑनरेरी कैप्टन की पेंशन में होगी लगभग छः हज़ार रुपये से लेके चौदह हज़ार रुपये की हर महीने बढ़ोतरी। जितनी पेंशन OROP-3 में नहीं बढ़ी है उससे ज़्यादा पेंशन आठवें वेतन आयोग यानी 1 जनवरी 2026 से भूतपूर्व सैनिकों की बढ़ेगी। मैं आगे इस वीडियो में आप सबको OROP-3 की टेबल के अनुसार आठवें वेतन आयोग में जो संभावित फैक्टर लगने जा रहा है उसके मुताबिक पेंशन कितनी बनेगी वो टेबल के जरिए समझाऊंगा। टेबल पे ध्यान दें दोस्तों, OROP-3 pension table first July 2024, 8th Pay Commission first जनवरी 2026। 1 जुलाई 24 से जो OROP-3 की पेंशन टेबल जारी हुई है, इस पेंशन टेबल के अनुसार ही आठवें वेतन आयोग में Defence pensioners की पेंशन में बढ़ोतरी होगी। तो नीचे आप देखें टेबल में रैंक क्वालिफाइंग सर्विस OROP-2 से OROP-3 में पेंशन कितनी हुई है। अब आप देखें D R at the rate sixty two percent, ये 62% कब होगा? 1 जनवरी 2026 से। 1 जुलाई 24 से 53%, फिर 1 जनवरी 25 से जो एक्सपेक्टेड है वो 56%, 1 जुलाई 25 से एक्सपेक्टेड 59% और 1 जनवरी 26 से एक्सपेक्टेड यानी संभावित 62%। तो डीआर जब 62% लगेगा तो पेंशन कितनी होगी? आप यहाँ पे देखें, ये जो आंकड़े लिए गए हैं ये 62% के अनुसार लिए गए हैं। अब दोस्तों आठवें पे कमीशन में जो फिटमेंट फैक्टर है वो अभी एक्सपेक्टेड 1.92 है, ये बढ़ भी सकता है और 0.012 वापस कम भी हो सकता है, लेकिन 99% यही पॉसिबल है कि 1.92 फैक्टर लगेगा। अब 1.92 फैक्टर जब OROP-3 की पेंशन के ऊपर लगाया जाएगा तो पेंशन कितनी निकल के आई, और ये पेंशन है जो आपकी जब आठवां वेतन आयोग लागू होगा तब OROP-3 की पेंशन से 8th Pay Commission में पेंशन आते ही हर महीने बढ़ोतरी कितनी होगी, सबसे लास्ट कॉलम में आपको दिखाया गया है। तो पहले बात करें सिपाही 15 साल की, तो 20,325 OROP-3 में पेंशन है और ये पेंशन 62 परसेंट डी आर के साथ बत्तीस हज़ार नौ सौ सत्ताईस रुपये हो जाएगी एक जनवरी छब्बीस को। और एक जनवरी छब्बीस को जब 1.92 फैक्टर लगेगा OROP-3 के ऊपर तो वो पेंशन हो जाएगी उनचालीस हज़ार चौबीस रुपये। और वो आठवें वेतन आयोग में जो बढ़ोतरी है वो छः हज़ार अंठानवे रुपये की होगी सिपाही पंद्रह साल के लिए। सिपाही सत्रह साल के लिए आप देखें तो बीस हज़ार चार सौ तिरसठ रुपये OROP-3 में पेंशन है और 62 परसेंट डी आर के साथ तैंतीस हज़ार एक सौ पचास होगी और आठवें वेतन आयोग में उनचालीस हज़ार दो सौ उन्नबे रुपये। इन दोनों का डिफरेंस निकल के आ रहा है छः हज़ार एक सौ उनचालीस रुपये, यानी आठवें वेतन आयोग में छः हज़ार एक सौ उनचालीस रुपये का सीधा सीधा सिपाही सत्रह साल के ग्रुप वाई वाले को फ़ायदा होगा। सिपाही उन्नीस साल की बात करें तो इक्कीस हज़ार चार सौ पच्चीस मौजूदा पेंशन है OROP-3 की, और ये पेंशन बढ़ते बढ़ते एक जनवरी छब्बीस को 62 परसेंट डी आर के साथ चौंतीस हज़ार सात सौ नौ रुपये होगी। अब आठवें वेतन आयोग में जब 1.92 फैक्टर लगेगा तो इक्कीस हज़ार चार सौ पच्चीस इंटू वन पॉइंट नाइन टू करें तो पेंशन बन जाएगी इकतालीस हज़ार एक सौ छत्तीस रुपये, और जो डिफरेंस निकल के आ रहा है वो है छः हज़ार चार सौ अट्ठाईस रुपये, यानी आठवें वेतन आयोग में सिपाही उन्नीस साल की छः हज़ार चार सौ अट्ठाईस रुपये पेंशन बढ़ोतरी होगी और उस समय फिर से डी आर जीरो से स्टार्ट हो जाएगा। बात करें नाइक पंद्रह साल की तो ये आंकड़े आप यहाँ पे देखें छः हज़ार दो सौ पाँच रुपये की बढ़ोतरी निकल के आ रही है। बाकी आंकड़े आप यहाँ पे देख सकते हैं, OROP-3 की पेंशन 62 परसेंट डी आर के साथ, आठवें वेतन आयोग में कितनी बनेगी 1.92 के साथ, और ये डिफरेंस कितना निकल के आ रहा है। नाइक सत्रह साल की बात करें तो 62 परसेंट डी आर के साथ एक जनवरी छब्बीस को चौंतीस हज़ार आठ सौ ग्यारह पेंशन बनेगी और आठवें वेतन आयोग के फैक्टर के अनुसार इकतालीस हज़ार दो सौ सत्तावन पेंशन हो जाएगी। इकतालीस हज़ार दो सौ सत्तावन में से चौंतीस हज़ार आठ सौ ग्यारह को माइनस करेंगे तो छः हज़ार चार सौ छियालीस रुपये की बढ़ोतरी आठवें वेतन आयोग में होने जा रही है। नाइक बाईस साल की बात करें तो ये बढ़ोतरी आप देखें पैंतालीस हज़ार दो सौ बावन रुपये आठवें वेतन आयोग में पेंशन होगी और सात हज़ार इकहत्तर रुपये की बढ़ोतरी आठवें वेतन आयोग में होगी। अब नीचे दोस्तों आप देखें हवलदार, जिसमें 19 साल, 20 साल, 22 साल, 24 और 26 साल की हमने यहाँ पे क्वालिफाइंग सर्विस ली है। तो हवलदार की आठवें वेतन आयोग में आते आते सात हज़ार तीस रुपये से लेके सात हज़ार छः सौ पचहत्तर रुपये की बढ़ोतरी हो जाएगी। इसी प्रकार ऑनरेरी नायब सूबेदार की बात करें 24 और 26 साल में तो इनकी पेंशन उनचास हज़ार चार सौ सत्रह और इक्यावन हज़ार तीन सौ सैंतीस आठवें वेतन आयोग में होगी और बढ़ोतरी सात हज़ार सात सौ इक्कीस से आठ हज़ार इक्कीस रुपये तक की ऑनरेरी नायब सूबेदार के पेंशन में सीधी सीधी बढ़ोतरी होगी।
आगे बात करें नायब सूबेदार की, तो 24, 26 और 28 साल के आंकड़े हमने यहाँ पे लिए हैं। पेंशन इक्यावन हज़ार पाँच सौ चार से लेके तिरपन हज़ार छः सौ चौंसठ रुपये तक, और जो बढ़ोतरी होगी वो है आठ हज़ार अड़तालीस रुपये से लेके आठ हज़ार तीन सौ पिचासी रुपये तक। आप अपनी क्वालिफाइंग सर्विस के अनुसार कंप्लीट डाटा आप आगे चेक कर सकते हैं। बात करेंगे सूबेदार रैंक की, तो सूबेदार रैंक की हमने यहाँ पे 18 से लेके 30 साल क्वालिफाइंग सर्विस तक का डाटा लिया है, और जो पेंशन होगी आठवें वेतन आयोग में 1.92 फैक्टर के साथ, तो वो 52,032 से लेके 60,480 तक पेंशन बढ़ोतरी हो जाएगी। ये बढ़ोतरी हर महीने आठ हज़ार एक सौ तीस रुपये से लेके नौ हज़ार चार सौ पचास रुपये की है। यानी सीधा सीधा इसका मतलब यह है कहने का कि OROP-3 में आपकी जो पेंशन बढ़ोतरी हुई है वो दो से तीन हज़ार रुपये की हुई है, जबकि आठवां वेतन आयोग जब लागू होगा तो ये पेंशन बढ़ोतरी आठ से नौ हज़ार रुपये हर महीने सूबेदार रैंक की होगी। इसलिए आठवें वेतन आयोग का गठन करना अभी से बहुत ज़रूरी है। केंद्र सरकार को तुरंत इसका गठन करना चाहिए ताकि जो सैलराइड और पेंशनर्स कर्मचारी और पेंशनर्स है उनकी जो उम्मीदें हैं उस पर सरकार खरी उतरे और सही समय 1 जनवरी 2026 से आठवां वेतन आयोग लागू करे। दोस्तों बात करें सूबेदार मेजर रैंक की, तो आप देखें सूबेदार मेजर की जो पेंशन है वो 64,800 से लेके 66,384 आठवें वेतन आयोग में होने जा रही है और 10,125 से लेके दस हज़ार तीन सौ तिहत्तर रुपये की सीधी सीधी बढ़ोतरी होगी। ऑनरेरी लेफ्टिनेंट की बात करें 26 साल से लेके साढ़े बत्तीस साल के यहाँ पे आंकड़े लिए गए हैं, तो 76,224 से लेके 88,896 तक पेंशन बढ़ोतरी आठवें वेतन आयोग में 1.92 फैक्टर के साथ होने जा रही है। और ये जो फैक्टर है OROP-3 की पेंशन के ऊपर लगाया गया है और OROP-3 की पेंशन के ऊपर ही लगेगा। अब ये बढ़ोतरी ग्यारह हज़ार नौ सौ दस रुपये से लेके तेरह हज़ार आठ सौ नब्बे रुपये की बढ़ोतरी है, अच्छी खासी बढ़ोतरी है। इसी प्रकार बात करें ऑनरेरी कैप्टन की, 30 साल से लेके साढ़े बत्तीस साल क्वालिफाइंग सर्विस तक हमने आंकड़े लिए हैं, तो मौजूदा पेंशन बयालीस हज़ार पाँच सौ, बयालीस छः सौ पच्चीस, बयालीस छः सौ पच्चीस, छियालीस तीन सौ है और एक जनवरी छब्बीस को sixty two percent D R के साथ sixty eight thousand eight hundred fifty, sixty nine thousand fifty, same seventy five thousand six हो, होगी। और उसी के ऊपर जब फैक्टर लगेगा OROP-3 की पेंशन पर 1.92, तो ये पेंशन 81,600 यानी 30 साल क्वालिफाइंग सर्विस वाले की 12,750 बढ़ेगी।
Eighty one thousand eight hundred forty, इकतीस साल वाले की बारह हज़ार सात सौ अट्ठासी, बत्तीस साल वाले की भी सेम, और साढ़े बत्तीस साल वाले की पेंशन में ज़्यादा फ़र्क पड़ेगा, eighty eight thousand eight hundred ninety six, इसमें से सेवेंटी फाइव थाउजेंड सिक्स को माइनस करेंगे तो तेरह हज़ार आठ सौ नब्बे रुपये की बढ़ोतरी आठवें वेतन आयोग में ऑनरेरी कैप्टन साढ़े बत्तीस साल के लिए निकल के आ रही है। दोस्तों, इस टेबल को लाने का मकसद ये कहीं नहीं है कि आपको जब एक जनवरी 26 से आठवां वेतन आयोग लागू होना है तो उसके डेटा को अभी क्यों दिखाया जाए। दोस्तों, हमेशा आदमी को सजग रहना चाहिए, अपनी मांगों को सही समय पे उठाना चाहिए। आठवां वेतन आयोग लागू होने में और उसके गठन में अब जो भी हो रहा है वो सरकार उसमें देरी कर रही है। आठवें वेतन आयोग का गठन लोकसभा चुनाव से पहले ही हो जाना चाहिए था, ताकि आठवें वेतन आयोग की जो कमेटी है, समिति है, वो फील्ड में जाए, कर्मचारियों तक जाए, सैनिकों तक जाए, यूनिटों में जाए, हर जगह पर जाए और उनसे पूछे कि आपको आठवें वेतन आयोग में क्या चाहिए, इससे पहले के वेतन आयोग जो है उनमें क्या विसंगतियां हैं। जो कमेटी होती है उसको फाइंडिंग और अपना जो ड्राफ्ट बनाने में वेतन आयोग का समय लगता है। यदि सरकार कुछ ही समय देगी, बोला आपको छः महीने में अपनी पूरी रिपोर्ट पेश करनी है, तो ये समिति और जो आठवें वेतन आयोग की जो कमेटी है वो सही से वेतन आयोग नहीं बना पाएगी। इसलिए अब भी ज़्यादा देरी नहीं हुई है, सरकार को तुरंत ही आठवें वेतन आयोग की जो कमेटी है उसका गठन करना चाहिए। वो कमेटी सही से अपना ड्राफ्ट बनाए आठवें वेतन आयोग का और ये प्रपोजल सरकार तक रखें। सरकार इसके ऊपर अपनी रिकमेंडेशन जारी करें जो कर्मचारियों और pensioners के हित में हो। और दोस्तों, जिस प्रकार आठवें वेतन आयोग में इससे पहले के जितने वेतन आयोग हैं उनमें जो फॉर्मूला लगता है, जो महंगाई भत्ता और महंगाई राहत होती है, उसके अनुसार जिस प्रकार छठे वेतन आयोग, सातवें वेतन आयोग में 2.57 फैक्टर लगा था, वही कैलकुलेशन के अनुसार आठवें वेतन आयोग में 1.92 फैक्टर लगने की पूरी उम्मीद है, क्योंकि जो डीआर है वो 62% ही पहुंचेगा, इसलिए 2.57 जहाँ सातवें वेतन आयोग में फैक्टर लगा था, वहीं आठवें वेतन आयोग में जो फैक्टर में कटौती हो रही है 1.92 की ही संभावना है। और 1.92 के अनुसार भी यदि पेंशन OROP-3 को बढ़ाया जाए तो पेंशन में छः हज़ार रुपये से लेके और यहाँ पे देखें आप आंकड़े, तेरह हज़ार आठ सौ नब्बे रुपये तक की बढ़ोतरी सिपाही से लेके ऑनरेरी कैप्टन की पेंशन में हो सकती है। और इन बढ़ोतरी के ऊपर जो पेंशन होगी 1.92 आठवें वेतन आयोग की, उसके ऊपर जीरो परसेंट से फिर डीआर लगना शुरू होगा, तो आगे फिर पेंशन हर छः महीने में बढ़ती जाएगी। तो दोस्तों इस प्रकार मैंने आपको समझाए आंकड़े O R O P three pension table के अनुसार आठवें वेतन आयोग में आपकी पेंशन कितनी बढ़ सकती है। जानकारी आपको अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक कर सकते हैं, शेयर कर सकते हैं। आगे भी इस प्रकार की जानकारियां पाते रहने के लिए आप चैनल को Subscribe कर सकते हैं। इस वीडियो में इतना ही, फिर मिलेंगे अगले वीडियो में आपसे जुड़ी हुई और नई जानकारी के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।